सब्सक्राइब कीजिए passichamp channel को, साथ ही प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को लेटेस्ट मेडिकल टॉपिक सबसे पहले देखने के लिए।
Blood pressure guys एक बहुत ही इम्पोर्टेंट वाइटल साइन होता है और आप जब भी कहीं हॉस्पिटल में जाते हैं या फिर आप बीमार होते हैं तो अक्सर आपका ब्लड प्रेशर ज़रूर चेक किया जाता है। और यूजली क्या होता है कि ब्लड प्रेशर को stethoscope के साथ इसके साथ चेक किया जाता है, ठीक है। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप सिंपली ब्लड प्रेशर को कैसे बिना stethoscope के चेक कर सकते हैं। तो welcome back guys, मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट सनी कुमार और आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइज ये वीडियो सिर्फ उन लोगों के लिए है जिन्हें ब्लड प्रेशर चेक करना आता है और मैं एक दूसरी वीडियो डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा कि ब्लड प्रेशर को कैसे चेक किया जाता है। लेकिन गाइज ये वीडियो सिर्फ उन लोगों के लिए है जिन्हें ब्लड प्रेशर चेक करना आता है और stethoscope वो यूज़ करते हैं। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे बिना stethoscope के ब्लड प्रेशर को चेक कर सकते हैं। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, let's dive into it. तो गाइस देखिए, सिंपल टेक्निक है कि जब भी आपने ब्लड प्रेशर को चेक करना है, आप किसी का भी ब्लड प्रेशर चेक कर रहे हैं तो जो कफ है उसको आप बांधिए, ठीक है। और फिर आपने जो प्रेशर देना होता है, जो बल्ब होता है उसको दबाकर आप प्रेशर देते हैं ना, तो आपने क्या करना है कि आप प्रेशर दीजिए। साथ ही जब आप प्रेशर देंगे तो आपने रेडियल आर्टरी को एक हाथ से चेक करना है, ठीक है। और इतना प्रेशर दीजिए कि रेडियल आर्टरी है वो फील ही ना हो, ठीक है। जहां पर ये रेडियल आर्टरी फील होनी बंद हो जाती है आप वहां पर प्रेशर देना छोड़ दीजिए, ठीक है। और छोड़ने के बाद आप प्रेशर रिलीज़ करेंगे, सेम ऐसे ही जैसे हम सामान्यतः stethoscope को लगाकर चेक करते हैं ना, तो आपने प्रेशर को रिलीज़ करना है। जहां पर आपको प्रेशर रिलीज़ करने पर बीट महसूस होती है, जहां पर आपको पल्सेशन महसूस होती है, वही उस पेशेंट का एक्चुअल ब्लड प्रेशर होता है। Okay, got it. मैं दोबारा मैं दोबारा आपको रिपीट कर रहा हूं कि आप प्रेशर दीजिए। सामान्यतः जो आप बल्ब दबाकर आप प्रेशर देते हैं, देते जाइए। जहां पर पल्स आपको महसूस होनी बंद हो गई वहां पर प्रेशर देना आप बंद कर दें, ठीक है। उसके बाद आप प्रेशर को रिलीज़ करें, आप प्रेशर को निकालिए। निकालने पर जहां पर आपको पल्सेशन महसूस होती है, जहां पर आपको पल्स महसूस होती है, वही उसका ब्लड प्रेशर होता है। और गाइज ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर आपके पास stethoscope नहीं है या कई बारी पेशेंट की जो कंडीशन है वो काफ़ी सीवियर हो जाती है, बहुत ही सिक पेशेंट होते हैं, उनका जो ब्लड प्रेशर है ना वो stethoscope से महसूस नहीं होता, बीट ही नहीं महसूस होती, तो ऐसे में बाय पल्स भी इसको चेक करना पड़ता है ब्लड प्रेशर को। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि मैंने आपको बताई है। लेकिन फिर भी अगर आपको कोई डाउट महसूस होता हो तो प्लीज़ हमें एक बार कमेंट ज़रूर कर लें और आशा करता हूं कि ये टॉपिक आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहा होगा। तो प्लीज़ गाइज ऐसे ही यूज़फुल टॉपिक्स और वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि जब भी कोई नई वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो गाइज़ मुझे दीजिए इजाज़त, मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्टे हेल्दी स्टे फिट।